आज 27 जेन्वेरी 2023 को गोर्खाजनमुक्ति मोर्चा की तरफ से अन्वियाफ अफ गोर्खाजनमुक्ति मोर्चा मैंने Honorable President of India स्रिमती द्रोपती मुर्मु Honorable Prime Minister of India श्री नरेंडर मोदी Honorable Om Minister of India श्री अमित्चा और Honorable Chief Minister of West Bengal मिस मम्ताव अनर्जी को एक पत्त्र लिखाए जिसमें गोर्खाजनमुक्ति मोर्चा Government of India और Government of West Bengal ने 2011-18 जुलाई को ट्राइपाटाइट एक्रिमेंट किया था गोर्खा लाइन टेरिटोरियल अड्मिनिस्ट्रेशन बनाने का लिए जो स्ताक्चर किया था वाँ से गोर्खाजनमुक्ति मोर्चा ट्राइपाटाइट एक्रिमेंट से अब विड्रा कर राया आम लोक आसी सिंगे करिक आँड एक्रिमेंट कि से गोर्खाजनमुक्ति मोर्चा को裡 ट्राइपाटाइट दूजेस्ट कि ट्राइपाटाइट मिढ्या you see, GTA has not been and it has not been able to restore the Korka identity of the people of the region. तो इसलिए GTA की एग्रिमेंट की और से आम लोग विद्वा कर रहा है सपोर्ट जब GTA एग्रिमेंट हुआ था यह इंटेल विलेज में दो देन होम मिनिस्टर अफ इंडिया श्री पी चितंबरम चीप मिनिस्टर ग्रमेंट अफ वेस्ट बेंगाल मिस ममता वैन्वर जी दी देन एंपी अफ दार्जिलिंग पार्लमेंटरी कॉंस्टिटिएंची श्री जश्वन सिंग और गोर्खा जनमुक्ति मोर्चा का प्रेसिडेंट विमल गुरुम जी के सामने यह अस्ताक्षर हुआ था जिसमें मैंने सिगनेचर किया था तो आज मैंने अन बियाफ अफ गोर्खा जनमुक्ति मोर्चा गोर्णेट उफ इंडिया को और गोवर्णेट वेस्ट विंगाल को और प्रेसिडेंट आफ इंडिया को चिठी लिख के आम यह सिग्नेचर विध्राव कर रहा हुए पहले तो यह एक चुक्षी वा था बात में तो यह एक बन गया अभी कितना पॉसिबल है यह नहीं देखिए जीटिये का एग्रिमेंट की तोर से एक वहां पर क्लॉजे जहां पर पिरोडिकल रिव्यू अता है गोर्खा जन्मुक्ति मोर्चा ग्रमेंट ऑफ इंडिया और ग्रमेंट ऑफ वेस्ट बिंगाल बैट के तो यह बहुत साल हुआ है गोर्खा जन्मुक्ति मोर्चा वहां बैट के रिव्यू भी नहीं हुआ है हाँ टुथाउजन फिप्टीन ट्विंटीन आइंट ऑफ जैन्वेरी तुथाउजन फिप्टीन को लास्ट ट्राइपाटाइप मीटिंग हुआ था जिस दिन सुभास जिसिंग जी का द्यान तो गया था उससे आज तक यह रिव्यू मीटिंग भी नहीं हुआ है वहां पर लोग जी टीए को सपोर्ट नहीं कर रहा है जी टीए की एग्रिमेंट से आम लोग अपना सपोर्ट विद्वा कर रहा है अब गर्मेंट ऑफ इंडिया को गर्मेंट ओवेंट मिगाल को देखना चाहिए यूँकि जी एटीए का एग्रिमेंट on behalf of Gorakhazan Mukti Morcha मैंने sign किया था on behalf of government of India के पाटक ने sign किया था joint secretary government of India home department और उस time का home secretary G.D. Gautama उन्हें ने sign किया था as signatory one of the signatory आपना विड़कर राइस वे तो फुनिश्यट जिए वो फॉर फॉर्ध जग जर्ट गोडन मुटी मोचा विल सिंट और डिसक अधिए औरुट ब्ड़ जिए ओध इस अधिए being able to deliver anything taray and doors has been left aside taray and doors as per gta memorandum of agreement and act हैस अम्नॐली इन समय्टी क्राइव। हैं। भी इन इन ARE फीज्टर्च आज हैं। और येविंदे आफनी strategies आफनी आफने मंदमें थे एसकता गात्र खोड़िसंगे। which we denied and GTA has not been able to deliver and tarai and doors has been left aside so we want some inclusive including tarai and doors no center government BJP they have already said that they will be going for a permanent political solution and in the Sankalpa Patra BJP they have said that Darjeeling district and doors reason that in district means Silguri Terai also comes into dusting district and doors so the government of India now it has to think our demand is our demand is a separate state of you see that we were seeing that the Ryan doors would be included we submitted one of our proposal to the chief minister it is up to the government to understand but as one of the signatory we are withdrawing our support no our next course of action will be we will sit and discuss and decide what permanent solution now it's it's a government of India so it is up to the government to decide what permanent solution would be the best for the people of the reason the BJP till now it has not been sincere but let us see they have the tenure till 2024 on that day from Kalifu said that we should be thankful to Alu Aliyah, Joshwan Singh and Raju Alivishta and they are doing their best and we are not able to express our gratitude what do you take on this no you see Joshwan Singh ji, Alu Aliyah ji even the present MP Raju Bishhta they have been voicing they were able to voice the demand but the government it has given a day fair now it is up to the government to understand we supported bjp right from 2009 to 2020 they promised but nothing happened we didn't get anything during the time of NDA rule but since they have their tenure till 2024 and they have put the word in Sankalpa Patra we hope that something positive will come out but that also we can't say when you came back from up 3 years he was sounding very soft towards Bangta Bandraji's army and he was let me reiterate that he was lambaste in the BJP army now again he is proving to be very soft towards BJP army that is you see that you have to ask Mr. Biwal Guru he is our leader but you have to ask him you see we had also put our faith on Mamta Bandraji's government and we appealed her to implement the GTA memorandum of agreement and act properly include the mawajahs of Silgudi Terai and Goers but nothing happened so what was the suggestion of Mamta? what was the suggestion of? all 현재 the of central government and what has been we have to consider the로 ofbear and increase in 2008 and have people company by the elected designated of the people वे अपिलाइसे जिटीए का तो जैशा नहीं होगा क्या होना पड़ेगा वो गौपने अफ इंडिया और गौपने वेस्ट पिंगाल समझे हम लोग का तो अपना डिमांड तो गौर्घालान्ड ए आने वाला दिन में अम लोग पाड तराय और दोर्स में डिस्टब नहीं करेंगे वी लोग दो अजिटेशन इन दार्जलिंग येल शिल्गूरी तराय और दोर्स अवर एगिटेशन इन वी फोकुस्ट इन देली कि अब लोग ने रेजिस्ट्र पोस्ट आज बेजांगे आए मैं आप लोग को चिटी भी सियर कर दोंगा इसके आमारा एक नैशनल कमिटी भी बना आए जिसमें आमरो पार्टी अजय एडवर्ड का गोर्खा जन्मुक्ति मोर्चा और विविन्न इस्टेट का प्रतिनी दिये इसमें बिने तामंग भी सामिले प्रदीप्रदान ने भी अपना सपोर्ट जत्ताया है तो आने वाला दिन में नैशनल कमिटी भी बैटके काम करेंगे नैशनल कमिटी का अपना मीटिंग होगा अपना गोर्खा जन्मुक्ति मोर्चा का अपना होगा है हुआ है अग्या विए अपना देखे हैं होम इडिक जो प्रैप्र श्रका पोंच प्रिश्टा तो तो उसके रिप्लाइद अभेटके आपर आपके आपके आपका काहिए हुआ हम लोग इंतजार करेंगे हां क्या हो प्ताय कि या निनोंग आपए झालने निजेगे निक वह तो आप अजे एडवर्ड जी को फूचिए वह क्या करें ने हमारा सजीशन कुछ नहीं है आम लोग जी टी एका एंग्रिमेंट से यूनिलाटरिली अपना सिखने चार नाशनल कमिटी में मैं आज रिप्रेजेंटेटिव नहीं हो उसका लिए बीमल जी को आप पूचना पड़ेगा डॉक्टर लोपसंग लामा को पूचना पड़ेगा अजे एडवर्ड जी को पूचना पड़ेगा पंचाइट इलेक्शन में आम लोग तो आम लोग ने बोल दिया आए पाटिसिपेट करेंगे क्योंकि पंचाइट इलेक्शन पंचाइट बोड़ी जो है एक कोंस्टिट्यूशनल बोड़ी है पंचाइट इलेक्शनल प्रस्तूत गरेको अनि धीय नट्री ले प्रायजन गरेको नेपशनल प्रश्तूत गरेको निप्राइजण गरेको नेप्राइज आएट बोड़ी है एपाली रियालिटी शो हिमालियन आइडल सीजन टू को पईडो एपिशोड 26 जनवरी माश साध शाध साध बजे 30 मिनट को प्रीमेर को साथ सूरू हुने चा 42 एपिशोड हरो रहेको ओक्त हिमालियन आइडल सीजन टू को प्रतिक एपिशोड हफ्ता में चार दिन भीबार, सुक्रबार, सनिबार अडी आइटा बार एक्सके लाइट मा मात्र प्रशावन हुने चा पकवान के है सौकीन तो इसके लाइव लेकर आ रहे है आपके लिए सिलिगोडी किचन पीन का खिताब मैं हिमानी रोय, थेरेपी इंचार्ज और सुत्रा फीजियो थेरेपी और पेइन मैनेजमेंट प्रोसेस आज बहुत ही एडवान्स हो चुका है यूएस इंपोर्टेट टेकनोलोजी और आधुनिक मेथर्ज जोकी लेटेस्ट रिसर्चों पे आधारित द्वारा हम बहुत ही कम समय में अच्छे रेजल्ट ला सकते हैं थेरेपी के बारे में और भी जानकारी के लिए संपर्क करे दे थेरेपी एक्सपर्ट सुत्रा का प्रीमियम फर्मीचर ब्रांध है जो डिजाइन निर्मान और स्थिवता के लिए एक जाना माना नाम फर्मीचर श्रेणी में देश की सबसे बड़ी इन हाउस डिजाइन टीम आपकी सेहत का ख्याल रखते हुए हम आपका जीवन भर साथ निभाते हैं क्योंकि हम हैं ग् कर दो